आज मैं बहुत कम समय में बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाने का झटपट तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि आपके बहुत काम आने वाला है। आज मैं आलू गोभी और वेजिटेबल की बहुत ही टेस्टी और शानदार सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। साथ में एक सीक्रेट मसाला भी, जो कि सिंपल सी सब्ज़ी को भी इसका स्वाद इतना बढ़ा देगा कि अगर यदि आपको एक रोटी की भूख होगी तो इसकी जगह आप चार रोटी खा जाओगे और घंटों का काम मिनटों में होगा। यानी कि सब्ज़ी एक सीटी मारो, फटाफट से तैयार हो जाएगी, बिना एक्स्ट्रा मेहनत का, बिना एक्स्ट्रा मसालों का। हलवाई वाली रौनकदार टेस्टी और सब्ज़ी जो कि आपके मुंह के स्वाद बदल देगा। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड। बिना एक्स्ट्रा मसाला, बिना एक्स्ट्रा मेहनत का हलवाई से, से भी अच्छी रौनकदार टेस्टी सब्जी घर पर बनाने का बहुत ही आसान तरीका, जो कि आपके सब्जी बनाने का तरीका भी चेंज कर देगा। तो चलिए बनाते हैं झटपट से बनने वाली है आलू गोभी वेजिटेबल की फटाफट सब्जी। बिना देरी के चलते बनाते हैं। इस शानदार सी सब्जी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक फूल गोभी का, ये मीडियम साइज में था और इसको मैंने कुछ इस तरीके से कट कर लिया। कुछ मैंने यहाँ पर मीडियम में रखे, कुछ मैंने छोटे पीसेस के कट कर लिए थे। इसको मैंने धो करके नमक वाले पानी में कुछ देर के लिए रखा था। आप गोभी के फूल के डंठल के साथ ही थोड़ा सा यहाँ पर डंठल रहेगा ना, उसके साथ कट करिएगा, स्वादिष्ट भी बनते हैं, जल्दी गलती भी नहीं आनी, ज़्यादा पक जाए तो गलती भी नहीं। तो गोभी तो कट हो गई। अब लेते हैं यहाँ पर आलू। आलू मैंने दो बड़े साइज़ के लिए थे, इसका मैंने छिलका हटा लिया था। छोटे टुकड़ों में एक आलू के छः पीस कर लिए थे। पानी में ऐड करेंगे, जब हम सब्जी बना रहे होंगे तब हम इसको पानी से निकालेंगे और इसी किसी कॉटन के कपड़े से इसको पोंछ लेंगे। यदि छोटा आलू ले रहे हैं तो चार ही पीस उसके कट करेंगे। आलू काला ना पड़े इसलिए हम तब तक पानी में इसको रखेंगे। आलू और गोभी दोनों हमारे यहाँ पर कट के हो गए तैयार। आलू गोभी मैंने यहाँ पर बड़े टुकड़ों में कट कर रखा है, सेम तरीके से यहाँ पर गोभी को भी। इनको हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च ली है एक छोटे साइज़ की, इनको भी मैंने कट कर लिया है। तो ज़्यादा छोटे टुकड़ों में मैंने इसको नहीं कट कर रखा है। साथ में मैंने कुछ पत्ता गोभी भी कट करके एक छोटा सा टुकड़ा। शिमला मिर्च और पत्ता गोभी दो ऐसी सब्जियां हैं कि जो ज़्यादा पक जाए तो एकदम से गल जाती और इनका क्रंच बना रहा है, इसलिए मैं ऐसा टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी और ऐसा तरीका जो कि आप कभी भी इसकी सब्जी बनाओ ना तो आप बहुत ही अच्छी लगेगी। यहाँ पर मैंने ये गाजर भी कट कर लिया, गाजर को मैंने बारीक कट कर रखा है। तो सब्जियाँ तो हमारी कट के हो गई है तैयार। अब चलिए बनाते हैं सब्जी। सब्जियों को बनाने के लिए चलना होगा गैस की तरफ। तो गैस में मैंने यहाँ पर ले लिया प्रेशर कुकर। तो आज हम प्रेशर कुकर में एक सीटी में बनाएंगे सब्जी। प्रेशर कुकर को पहले अच्छे से गर्म करेंगे, उसके बाद इसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल। दो चम्मच बड़ी चम्मच के बराबर मैंने सरसों का तेल इस्तेमाल किया। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे।
अब जो हम सब्ज़ी सबसे पहले फ्राई करने वाले हैं ना, वो है ये आलू। आलू को पकने में बहुत ही ज़्यादा समय लगता है और इसके हमने जो बड़े पीस भी कट कर रखे हैं, इसको हम सबसे पहले फ्राई करेंगे। पकने में समय लगता है, इसमें मॉइस्चर भी रहता है। जब मैंने इसको निकाला था पानी से तो थोड़ा सा इसको पोंछ लिया। पानी की मात्रा तो इसमें नहीं, लेकिन अंदर जो पानी रहता है उसको पकने में थोड़ा समय लगता है। अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे जब तक इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए। हल्का सा नमक भी ऐड करेंगे और नमक से भी जल्दी भी पकेगा। नमक यहाँ पर भुनने के बाद अच्छा भी लगेगा ताकि आलू भी थोड़े से फीके ना लगे। तो बड़े हमने टुकड़े यहाँ पर आलू के लिए थे, अच्छे से फ्राई हो गए, सुनहरा इसमें कलर भी आया है। अब इसको निकाल लेते हैं हम। जितना हमने तेल का इस्तेमाल किया था दो बड़ी चम्मच के बराबर, उतना यहाँ पर तेल है। तेल भी यहाँ पर अच्छे से गर्म है तो इसी तेल में यहाँ पर हम फ्राई कर लेंगे गोभी भी। गोभी को हल्का सा यहाँ पर सेलो फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है। हल्का सा फ्राई करने से सब्जी का ना स्वाद जो है डबल बन जाता है। तो आप जल्दी से हल्का सा थोड़ा सा फ्राई कीजिएगा, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा इसको सेलो फ्राई कीजिए। आलू को हमने अच्छे से फ्राई करना है। आलू को पकने में समय लगता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हल्का सा नमक। हल्दी पाउडर डालने से इसका कलर सेम बना रहता है। गोभी का जो कलर रहता है नेचुरल कलर वही बना रहता है। तो गोभी भी अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो गई है और इसका क्रंच भी बना रहा है। तो इसको यहाँ पर निकाल लेते हैं। आधा जब हम इसमें प्रेशर कुकर में सब्जी बनाएंगे, सीटी लगाएंगे, उतने में पक जाएगा। तो निकाल लेते हैं यहाँ पर गोभी के फूल जो हमने यहाँ पर फ्राई कर लिए हैं। तेल की मात्रा आप दिख रहा होगा, जितना तेल लिया था इसने सारा सोख लिया। एक चम्मच बस तेल ऐड करेंगे। गाजर एक इसमें फ्राई कर लेंगे। गाजर को अच्छे से यहाँ पर फ्राई करना है। वैसे तो मैंने ज़्यादा बड़े टुकड़ों में यहाँ पर नहीं कट कर रखा, इतना इसको फ्राई करेंगे। निकाल लेते हैं। अब इसमें बिल्कुल भी तेल की मात्रा नहीं है, तो जो हमने यहाँ पर शिमला मिर्च और पत्ता गोभी ली थी ना, उनको हम फ्राई कर लेते हैं। दोनों को एक ही साथ फ्राई कर लेते हैं। बस इनका क्रंच बना रहा है, इसके हल्का सा यहाँ पर इसको फ्राई करना ज़रूरी है, बिना तेल का यहाँ पर इसको, क्योंकि थोड़ा सा इसमें तेल है, इतना ही हम इसको फ्राई करेंगे। जितनी भी हमने वेजिटेबल कट कर ली थी, आलू को छोड़ के हमने सारी सब्जियों को थोड़ा हल्का ही फ्राई किया है। आलू को अच्छे से फ्राई किया है, बाकी सब्जियों को यहाँ पर कम फ्राई किया है। तो जो यहाँ पर पत्ता गोभी और शिमला मिर्च है वो कैसे इस्तेमाल करना है सब्जी में, वो मैं आगे बताऊंगी। तो यहाँ पर अब बना लेते हैं एक सीक्रेट मसाला जो इस सब्जी को लगाएगा चार चांद। ये जो मसाला बनेगा ना, इसको बनाने के लिए काश्मीरी लाल मिर्च, ये तीखी कम होती है, कलर इसका अच्छा आता है। एक इंच का टुकड़ा अदरक का इसको मैंने कट कर लिया है। हरी मिर्च ली दो, लहसुन की कलियाँ ली, लौंग और काली मिर्च लिए, साबुत धनिया लिया है एक चम्मच के बराबर। अब इसको लेंगे यहाँ पर छोटा वाला ग्राइंडिंग जार। तो ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे यहाँ पर साबुत वाला धनिया, साथ में यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च। मैंने दो तरह की यहाँ पर मिर्च का इस्तेमाल किया है, ग्रीन वाली भी ली है, साथ में यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च इसलिए ली कि कलर बहुत ही अच्छा देती हैं और साथ में तीखी कम होती है। तो हरी मिर्च का दो ही इस्तेमाल किया है, दो ही दो मैंने दोनों चीज़ों का लिया है। सब्जी की मात्रा जितनी होगी उतनी यहाँ पर हम लेंगे। सारे मसाले ऐड करेंगे, तोड़ के डालेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी ज़रूर से ऐड कीजिएगा इसको ग्राइंड करने के लिए। बाद में हम इसको फ्राई करेंगे सब्जी को। तो इसको हम बारीक से इसका पेस्ट बना लेते हैं। मसालों को पीसते टाइम हमने इसको दरदरा नहीं रखना है, बस फाइन से इसका पेस्ट बना लेना है। तो मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है।
इसको ग्राइंड करते टाइम दो चम्मच के बराबर पानी का इस्तेमाल किया था, क्योंकि हमने इसमें लहसुन और अदरक का इस्तेमाल किया था हरी मिर्ची साथ में तो यह सूखा ग्राइंड नहीं हो पाता। यहाँ पर अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का इस्तेमाल किया था, तभी हमने यहाँ पर पानी डाला है। इसी तरीके की सब्ज़ी ना गाँव में भी बनती है तो गाँव में भी लहसुन में थोड़ा सा प्याज डाल देते थोड़ा टमाटर, इसी तरीके से साबुत वाले मसाले। और जो सब्ज़ी बनती है ना, उसका तो कहना कि बहुत ही स्वादिष्ट होती है। सिंपल से तड़का लगाते हैं, ज़्यादा कोई भूनना भी नहीं, बस सिंपल सी सब्ज़ी में इतना स्वाद आ जाता है, वही स्वाद मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो हमारे मसाले बन गए, बनाते हैं सब्ज़ी। सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने प्रेशर कुकर का इस्तेमाल किया है। दो चम्मच के बराबर सरसों के तेल का इस्तेमाल होता है गाँव में भी, या तो घी का या फिर सरसों के तेल का। तो सरसों के तेल में जब अच्छे से यहाँ पर धुआँ आने लग जाएगा, उसके बाद थोड़ा सा उसको थोड़ा सा ठंडा होने दीजिएगा। जीरा ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच के बराबर। इतने हमने जीरा लेना है। जीरा हल्का सा फ्राई हो जाए। एक मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का प्याज कट कर लिया था। अब प्याज को हमने अच्छे से यहाँ पर फ्राई करना है। तेल के साथ जब तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म है ना तो अच्छे से इसको फ्राई करना है। जब तक इसमें से सुनहरा कलर ना आ जाए और सब्ज़ी में जो इसका टेस्ट आता है ना, प्याज का भुना भुना सब बहुत ही अच्छा लगता है। अब जब प्याज यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो जाएगा, उसके बाद हमने जो मसाले ग्राइंड किए थे उसको भी ऐड करेंगे। और इनको भी बहुत ही अच्छे से भूनना है यहाँ पर, जब तक इसमें जो हमने पानी ऐड किया था दो चम्मच के बराबर, वो पूरा ख़त्म ना हो जाए और पूरा जो मसाले हैं ना तेल ना छोड़ने लगे, तब तक हमने इसको अच्छे से फ्राई करना है। मसाले अच्छे से सूख गए, यानी कि ये पक गए। अब ऐड करेंगे यहाँ पर दो बड़े साइज़ के मैंने टमाटर भी कट कर रखे थे। अब चॉपर में इनको डाल के कुछ चंक्स दिख भी रहे होंगे। तो इस तरीके से हमने इसको भी अच्छे से यहाँ पर फ्राई करना है। मसाले हमने जितने भी हैं, अब इसमें मसाले सूखे ऐड करेंगे, जैसे कि नॉर्मल सब्जियों में पड़ते हैं सब्जी मसाला, गरम मसाला और धनिया मसाला। धनिया तो हमने यहाँ पर ग्राइंड करते टाइम ऐड किया था, हल्दी का पाउडर। और नमक यहाँ पर कम इस्तेमाल कीजिएगा कि जो जितनी भी हमने यहाँ पर सब्जियाँ फ्राई की थी उतनी बार हमने थोड़ा थोड़ा सा नमक का इस्तेमाल किया था। पानी बस मसाले डाले हैं ना, वो जले ना, इसलिए यहाँ पर दो चम्मच के बराबर मैंने कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया। अब बस उतना, ताकि सब्जी में भी थोड़ा मसालों में भी मॉइस्चर रहे थोड़ा सा। अब सब्जी ऐड कर देंगे। मसाले ऑलरेडी हमारे सारे भुन गए हैं, अच्छे से खूब भुने हैं, जितने भी हमने मसाले लिए हैं बहुत ही अच्छे से भुने हैं। सब्जी हमारे ऑलरेडी यहाँ पर फ्राई है, जितनी भी सब्जी हमने यहाँ पर फ्राई की थी, अब सारी सब्जी एक एक करके ऐड करेंगे। बस हमने दो सब्जियाँ यहाँ पर नहीं लेनी है, शिमला मिर्च और यहाँ पर पत्ता गोभी। पत्ता गोभी और शिमला मिर्च का क्रंच बना रहे, ज़्यादा ना गले इसलिए प्रेशर कुकर में हम इसको नहीं ऐड करेंगे। हल्का सा नमक ऐड कर देंगे, उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। उसमें हमने यहाँ पर फ्राई करते टाइम हल्का सा नमक ऐड किया था। पत्ता गोभी और शिमला मिर्च दो ऐसी सब्जियाँ हैं जिसको ज़्यादा पका ले तो वो बिल्कुल यहाँ पर गल जाते हैं, जिनका क्रंच बिल्कुल नहीं आता है।
उनका क्रंच बना रहा है, इसलिए हमने उनको हल्का सा फ्राई किया था, उसको बाद में ऐड करेंगे। सब्जियाँ ऐड कर लिया, पानी ऐड कर लेते हैं। बस आधी कटोरी के बराबर पानी डाला है। और यहाँ पर इससे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। एक तो हम इसको प्रेशर कुकर में बना रहे हैं, दूसरा हमें सब्ज़ी जो चाहिए एकदम रॉयल लुक में चाहिए। सब्ज़ी में ज़्यादा पानी भी नहीं रहेगा क्योंकि हम रोटी के साथ ही इसको एंजॉय करेंगे। अभी जो इसमें पानी दिख रहा है ना, जब हम इसको मैं प्रेशर कुकर में एक सीटी लगाएँगे और इसका ढक्कन खोलेंगे, उसके बाद जब सारे मसाले के साथ ही ऑब्जॉर्ब हो जाएगा पानी तो बिल्कुल इसमें कवर हो जाएगा और बिल्कुल भी अलग सा नहीं दिखेगा। तो इतना पानी हमें यहाँ पर चाहिए सब्ज़ी पकाने के लिए। अब इसमें लगा लेते हैं ढक्कन और एक सीटी आने के लिए रखेंगे इसको। बस एक सीटी से ज़्यादा आप इसमें मत लगाइएगा, नहीं तो सब्ज़ी ज़्यादा पक जाएगी और ये सौगी सी हो जाएगी। आलू गोभी बिल्कुल यहाँ पर ज़्यादा पक जाएगा। एक ही सीटी लगानी है, नहीं तो आप बिना यहाँ पर प्रेशर कुकर का भी इसमें ऐसे ढक्कन लगा लीजिएगा, धीमी आंच पे इसको छोड़ दीजिएगा, ऐसी भी सब्ज़ी बन जाएगी, उसमें समय थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा। तो देखिए हमने जब यहाँ पर इसका कवर खोल लिया तो इसका बिल्कुल भी यहाँ पर पानी एक्स्ट्रा नहीं लग रहा है, पूरी सब्ज़ी अच्छे से यहाँ पर एक साथ हो गई है। अब इसमें ऐड कर देंगे जो हमने शिमला मिर्च और यहाँ पर पत्ता गोभी को हल्का सा फ्राई किया था और इनका क्रंच बना रहा है, इसलिए हमने पहले ही यहाँ पर इसको इस्तेमाल नहीं किया था। जब भी आप ना इस तरीके के यहाँ पर पत्ता गोभी और शिमला मिर्च की सब्ज़ी किसी भी चीज़ के साथ इस्तेमाल करते हो, कोई भी सब्ज़ी हो, वेजिटेबल जब हम सब्ज़ी बनाते हैं तो पत्ता गोभी और शिमला मिर्च बहुत जल्दी गल जाते हैं, उनका क्रंच बना रहा है, इसको हल्का सा फ्राई करके आप अलग रख दीजिएगा। जब सब्ज़ी बनती है तो लास्ट में ऐड कर दीजिएगा। शिमला मिर्च और पत्ता गोभी के साथ साथ मैंने यहाँ पर थोड़ा सा धनिया, हरा धनिया भी ताज़ा और फ्रेश लिया था, इसको भी बारीक सा कट करके डाला है। अब इनको भी बाकी सब्जियों के साथ और मसालों के साथ अच्छे से कोट कर लेंगे ताकि सारे यहाँ पर मिल जाएँ। शिमला मिर्च और यहाँ पर पत्ता गोभी को जब फ्राई कर रहे थे, यानी कि बिना तेल का हम फ्राई कर रहे थे, हल्का सा नमक का ऐड किया था। इस तरीके से कभी भी हम शिमला मिर्च और पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाते हैं, उसको पहले आप फ्राई करके लास्ट में डालिएगा। जब हम सब्ज़ी बना देंगे उसके बाद तब आप धनिया डालिएगा, इससे इसका क्रंच भी बना रहेगा और इसका स्वाद भी ज़्यादा आता है। क्रंच रहने से सब्जियों का स्वाद आता है, पत्ता गोभी और शिमला मिर्च। अब सब्ज़ी तो बन के तैयार हो गई है, इस सब्ज़ी को एंजॉय कर सकते हो आप। कभी भी सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकते हो, दिन में लंच में बना सकते हो और रात को डिनर में बना सकते हो। तीनों टाइम काम आने वाली सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। ये जो हमने मसाला बनाया था सीक्रेट वाला, इसको आप किसी भी सब्ज़ी में इसको बना सकते हो। इसको डालने से इसका स्वाद जो होता है बहुत ही अच्छा आता है और बिना एक्स्ट्रा मेहनत का हलवाई जैसे रौनकदार टेस्टी सब्ज़ी बन के हो जाती है झटपट से तैयार। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और यदि रेसिपी आपको अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप मेरी इस आलू गोभी और वेजिटेबल की वेरी टेस्टी और स्वादिष्ट सब्जी। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.